फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम आपको सलवार की मोहरी में एक बहुत ही खूबसूरत सा डिज़ाइन बनाना सिखाएंगे। इसके लिए गाइस हमने यहाँ पर एक गोटा पट्टी ली है जो कि प्लेन गोटा पट्टी है और एक गोटा पट्टी हमने ट्रायंगल वाली ली है। गाइस ये सब चीज़ आजकल मार्केट में बहुत ही आसानी से अवेलेबल हो जाती है। इसके बाद गाइस हमने एक तीन इंच चौड़ी पेपर फ्यूजिंग को कपड़े पर चिपका लिया है और इसकी लंबाई हमने अपनी मोरी के अकॉर्डिंग रखी हुई है। आपकी भी चाहे मोरी कितनी हो, आप अपने अकॉर्डिंग इसकी चौड़ाई सेट कर सकते हैं। इसके बाद गाइस आपने सबसे पहला काम क्या करना है, एक पट्टी इसमें से ले लेनी है और उसको इस तरीके से सीधा रखना है। और फिर उसके बाद आपने एक गोटा पट्टी लेनी है प्लेन वाली और उसको यहाँ पर इस तरीके से ऐसे लगाना है तिरछा करके। और इसी तरह तिरछा करते हुए आपने पूरी पट्टी पर एक एक इंच के गैप से गोटा पट्टी को सेट करना है। फ्रेंड्स पहली गोटा पट्टी हमने इस तरीके से लगाई, दूसरी वाली भी हम इसी तरीके से सेट करेंगे एक इंच की दूरी पर।
तो फ्रेंड्स देखिए, हमने अपनी एक पट्टी पर इस तरह से पूरी गोटा पट्टी को अटैच कर लिया है। अब इसके बाद अगला काम हमने क्या करना है, ये जो कपड़ा है इधर वाला और इधर वाला, एक तरफ वाले कपड़े को हम इस तरह से प्रेस की मदद से ऊपर की तरफ फोल्ड कर देंगे।
तो फ्रेंड्स हमने इसको प्रेस प्रेस की मदद से इस तरह से फोल्ड कर लिया एक साइड से, और एक साइड से हमने क्या करना है, अब लेनी है अपनी सलवार। ये देखिए सलवार में देखिए एक कली ये है और एक कली ये है। इसको हम उल्टा रखेंगे, यानी कि सलवार को हम उल्टा रखेंगे और उल्टा रखने के बाद इस तरीके से हमने जो पैटर्न तैयार किया है उसको यहाँ रखेंगे। पेपर फ्यूजिंग के बिल्कुल बराबर बराबर सिलाई को एकदम सीधा लगाएंगे, आधा इंच का मार्जिन लेते हुए। इसको सीधा करेंगे इस तरीके से और सीधा करने के बाद में यहाँ पर इस तरीके से नाखून मारेंगे। और अब हम अपने पूरे सलवार को भी सीधा करेंगे और इसको इस तरह से इसके ऊपर पलटेंगे और यहाँ पर एक टॉप स्टिच लगाएंगे पहले। फ्रेंड्स टॉप स्टिच लगाने के बाद अब हमने क्या करना है, हमने एक जो ट्रायंगल वाली लेस आपको दिखाई थी उसको लेना है और उसको इस तरह से यहाँ पर ऐसे फिट करते हुए सिलाई लगानी है। तो फाइनली गाइस हमने अपनी लेस को भी लगा दिया और इसके बाद इसको उल्टा करेंगे और जो एक्स्ट्रा पट्टी है इसको कटिंग कर देंगे।
तो गाइस देखिए, ये है हमारी सलवार की मोरी का डिज़ाइन। उम्मीद करते हैं आपको पसंद आया होगा। इसी तरह का गाइस हम अपना दूसरा वाला पोंछा भी तैयार कर लेंगे और फिर हम आपको अपनी पूरी सलवार का पहनने के बाद में फाइनल लुक दिखाएंगे। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग.